नमस्कार दोस्तों एक बर फिर से आपका हार्दिक स्वागत है हमारे चैनेल सपने जुहाने NS प्लेश 24 और दोस्तों आजम बात करने वाले हैं यदि आपके घर में बिल्ली बच्चे देती है तो इसका क्या संकेत माना जाता है यदि आपके घर में कोई बिल्ली आके बच्चे देती है तो ये शुब होता है या फिर अशुब होता है सास्तरों के अनुसार घर में बिल्ली का बच्चे देना कैसा माना जाता है ये शुब संकेत होता है या फिर अशुब माना जाता है तो आई ये दोस्तों जानते हैं बिल्ली को अक्सर लोग अशुब मानते हैं जैसे कि बिल्ली का राष्टा काड़ जाना या फिर घर में बिल्ली का रोना काफी बुरा माना जाता है लेकिन यदि आपके घर में बिल्ली बच्चे देती है तो ये क्या शुब होता है या फिर अशुब माना जाता है तो आई दोस्तों जानते हैं दोस्तों जिस घर में भी बिल्ली बच्चे देती है उस घर को बिल्ली शुरक्षित महसूस करती है उस घर में नकारात्मक उर्जा नहीं होती है सास्त्रों के अनसार घर में बिल्ली का बच्चे देना शुब माना जाता है ऐसा माना जाता है जिस घर में भी बिल्ली बच्चे देती उस घर में कोई परिशानी कभी दस्तक नहीं देती उस घर के लोगों के कारियों में तरक्की होती है उस घर में कभी भी आर्थिक तंगी नहीं होती उस घर में कभी भी आर्थिक तंगी नहीं आती है ऐसा माना जाता है जिस विक्ति के घर में बिल्ली बच्चे देती है उस विक्ति को आगे चलके आने वाले समय में दौलत शहरत और सम्मान हासिल होता है और साथ ही आने वाले समय में आपको धन भी प्राप्त होता है इसलिए कभी भी यदि आपके घर में बिल्ली बच्चे देती है तो उसे नुकसान बिल्कुल न बहुँ जाए तो दोस्तों में आशाकार्टी ये जानकारी आपको पसंद अगर पसंद आई है तो प्लीज वीडियो को लाइक कीजिए शेयर कीजिए और साथी चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें नमस्का दस्तों